दिनों के लॉकडाउन में क्या खुलेगा, क्या रहेगा बंद, केंद्र सरकार ने जारी की एडवाइजरी। दोस्तों, स्वागत है आपका Namaste India News में। मैं हूं आपका दोस्त नवीन शर्मा। हम बात कर रहे हैं लेटेस्ट अपडेट की। दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी ने कल जो है संबोधन में आदेश जारी कर दिया था कि 24 तारीख रात 12 बजे बाद से 21 दिनों के लिए लॉकडाउन बढ़ाया जाता है। तो इस बीच क्या क्या खुलेगा, क्या बंद रहेगा, इसकी एडवाइजरी जारी की गई है। तो चलिए जान लेते हैं इस अपडेट को। यदि आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं जिससे कि अपडेट रहें आप देश की सभी कैटेगरी खबरों से अपडेट एवं अलर्ट। चलते हैं अपडेट की ओर। दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 21 दिनों के लॉकडाउन की घोषणा के बाद अब केंद्रीय गृह मंत्रालय ने नई गाइडलाइन जारी की है, जिसके अंतर्गत अत्यावश्यक सेवाएं जैसे कि police, petrol pump, bank, ATM, insurance service, दवा, बिजली और मीट मछली की दुकान, सब्जी, गायों के लिए चारा, दूध, राशन की दुकानें खुली रहेंगी। स्थानीय प्रशासन ने यह अपेक्षा की जाएगी कि वह लोगों को होम डिलीवरी की सुविधा प्रदान की जाए, लेकिन सभी सरकारी और प्राइवेट दफ्तर को बंद कर दिया गया है। प्रिंट व इलेक्ट्रॉनिक मीडिया इससे मुक्त है। सभी धार्मिक स्थल पूर्णतः बंद है। सामाजिक, राजनीतिक, खेल से जुड़े हुए, पढ़ाई लिखाई से जुड़े हुए कोई भी लोग एक जगह पर एकत्रित नहीं होंगे। अंतिम संस्कार में 30 से ज़्यादा लोग उपस्थित नहीं हो सकेंगे। साथ ही 15 फरवरी के बाद भारत पहुंचे हर व्यक्ति को होम क्वारंटाइन रहना होगा, नहीं तो उसके खिलाफ धारा एक सौ अट्ठासी के तहत कार्रवाई की जाएगी। IT जैसी चीज़ों से जुड़े हुए व्यक्तियों से कहा गया है कि वे वर्क फ्रॉम होम करें। सभी उद्योग को बंद कर दिया गया है सिवाय उनके जहां अत्यावश्यक सेवाएं उत्पादित हो रही है। तो दोस्तों, नई एडवाइजरी के हिसाब से जो है यदि हम बात करें तो petrol pump, bank, ATM, insurance और पुलिस सेवाएं, साथ ही दूध, राशन की दुकानें, किराना की दुकान खुली रहेंगी। यह भी क्षेत्र वाइज है दोस्तों, यदि किसी क्षेत्र में विशेष प्रभाव से यदि कर्फ्यू लगा हुआ है तो वहाँ की स्थिति को छोड़कर सामान्य रूप से यही एडवाइजरी जारी रहेगी। तो फिलहाल प्रयास करें कि अधिक से अधिक घर में ही रहें इक्कीस दिनों तक दोस्तों, और कोरोना के खिलाफ लड़ाई में देश का और स्वयं के परिवार का और आने वाली पीढ़ियों की सुरक्षा के लिए जिम्मेदार बने। तो लेटेस्ट अपडेट वीडियो को शेयर करें अधिक से अधिक अपने व्हाट्सअप, फेसबुक पर, ताकि सब लोग जान सकें लेटेस्ट अपडेट को, वह रह सकें एमपी की सभी खबरों के साथ देश की सभी कैटेगरी खबरों से अपडेट एवं अलर्ट।